आज स्माचर प्रदेश मंत्री मंदल की बैठक मान्य मुक्ष मंत्री ठाकूर जैराम जी की जैक्षता में जंपन हुई जिसमें मंत्री मंदल ने केंद्रिय सरकार विशेश रूप से प्रधार मंत्री शिरी नेंद्र मुदी जी गही मंत्री शिरी अमिचा जी और भारतिय जंता पार्टी के राष्टिय ध्यक्ष और हिमाचर प्रदेश के समानिय सांसत शिरी जिगत प्रगाश नड़ा जी का अभार विक्त किया सन 1908 से लेकर के जिस मांग को लेकर के हिमाचर प्रदेश के सिर्मौर जिला के हाटी समुदाय के लोग मांग कर रहे थे उसे केंद्रिय मंत्रि मंदर की बैठक जो 14 सितंबर 2022 को दिल्ली में संपन हुई उसमें मंजूरी प्रदान की गई है इमाचर प्रदेश की सरकार मानिय प्रदान मंत्री जी का इज़े से अभार विक्त करती है ये एतिहासिक निर्ने है और हिमाचर प्रदेश के इतिहास में जो है वो इस प्रकार के निर्ने भारतिय जन्ता पार्टी की सरकारों में आज तक भी लिए गए है उसी कड़ी में हाटी समुदाय की मांग को पूरा करना जो है वो वास्ता में जो है वो एक अन्याय जो इस खेतर के इस्तमुदाय के लोगों के साथ किया गया था उस अन्याय को जो है वो समाप्ट करके भारतिय जन्ता पार्टी ने पूर्ण अन्याय जो है वो किया है आज मंत्रि मंदल की बैठक में एक और कि जो एसमसी पॉलिसी है स्कूल मेनेजमेंट की जो पॉलिसी है उसमें भी परिवर्टन किया है पॉलिसी की क्लॉज 10 जो है उसको समाप्ट कर दिया गया है डिलीट कर दिया गया है और क्लॉज 9 में जो है वो एक महत्व पॉन प्रवीजियो जो है उसमें जोड़ा गया है और मंत्य मंदल ने जो है उनकी जो नौक्रियां है जो वो काम कर रहे हैं उसे सुरक्षित रखने के दिशा में जो है वो एक बहुत बड़ा निजने लिया है इसी के साथ साथ उनको जो है वो जो बाकी एंप्लोईज का होता है वन कैजूली पर मंत वो उनको फुटियां भी मंदूर की गई है और साथ ही साथ जो है वो मैटरनीटी लीव जो बाकी एंप्लोईज को दी जाती है उसे भी मंदूरी प्रदान की है मैं समझता हूँ कि इस निरने से जहां हिमाच प्रदेश के हाड और त्राइवाल एरियस में दुशेश रूप से काम करने वाले हमारे समसी के अध्यापक हैं उनको ला भी नहीं होगा परन सुरक्षा भी उनको प्राप्त होगी और आगे जो है वो उनका प्रविश्य सुरक्षित रहेगा इस बात की और जो है वो एक महत्वपून कदम जो है जो है प्रदेश सरकार ने बढ़ाया है जिसकी घोशना मानिय मुक्षमत्री जी ने 15 अगस्त को भी की थी जो पंचायत चौकिदार हैं जिनकी 12 वर्ष की जो है वो काम करते हुए पार टाइम काम करते हुए नौकरी हो गई है उनकी सेवाओं को डेली वेडिस में तबदील करने का निरने लिया है जो आगे रेविलराजेशन की दिशा में बढ़ने का एक मेहत्वपोर्ण पढ़ाओ है मंत्री मनल ने निरने लिया है कि हिंदुस्तान के समिधान के निरमाता कहे जाने वाले समिधान सभा में इस्ट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी के चेर्मेन और भारत रतन डॉक्टर भीमराव अंबेदेकर जी के नाम से पूरे प्रदेश के बारा के बारा दिलों में पुस्तकालिय जो है वहाँ पर जो जिरा पुस्तकालिय है वह भीमराव अंबेदकर पुस्तकालिय के नाम से जो है वह जाने जाएंगे और उनका नाम करना होगा जो टेंपरेली पुलिस पोस्ट है भारोल मंडी जिला में उसे पुलिस टेशन में कनवर्ट कर दिया है आठ बदों के साथ मंडी जिला के ही पंडो में पुलिस पोस्ट को अपग्रेड करके पुलिस टेशन बनाए गया है इसमें भी आठ पद स्रीजित किये गए है और शिमला जिला के पुलिस